जय हिंद। आज हम लोग इस वीडियो में सीखेंगे कि किसी भी टेबल में जो डाटा है उसको हम लोग HLOOKUP Formula के मदद से कैसे व्यू कर सकते हैं, कैसे देख सकते हैं। तो HLOOKUP एक फार्मूला होता है एक्सेल में, जिसका यूज करके हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी किसी भी टेबल का हॉरिजॉन्टली डाटा को शो कर सकते हैं। यानी कि किसी भी टेबल में जो डाटा है उस डाटा को हम लोग हॉरिजॉन्टली देख सकते हैं। किसी एक स्टूडेंट का नाम से हम लोग उसके उसके सब्जेक्ट में जितने भी जो भी मार्क्स आया है उस मार्क्स को हम लोग हॉरिजॉन्टली देख सकते हैं। सिंपली HLOOKUP का फार्मूला का यूज़ करने के लिए सबसे पहले एक यहाँ पर हॉरिजॉन्टली डाटा को कुछ इस तरह से हम लोग यहाँ पर सेट कर लेंगे। जैसे कि कोई एक एक स्टूडेंट का डाटा हमको देखना है, बहुत बड़ा टेबल, एक तो ये तो सिंपल छोटा सा टेबल है, बहुत बड़ा भी हो सकता है टेबल और बहुत ज़्यादा स्टूडेंट का नेम हो सकता है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्टूडेंट का सब्जेक्ट मार्क्स हो सकता है। तो अगर हमको किसी एक पर्टिकुलर स्टूडेंट का, कोई खास स्टूडेंट का डाटा देखना है, हॉरिजेंटली देखना है, तो उसके लिए HLOOKUP Formula का यूज करते हैं। HLOOKUP Formula का यूज हम लोग कैसे करते हैं, चलिए हम लोग देखते हैं कैसे करते हैं। तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे कि एक यहाँ पर एक हॉरिजेंटली एक डाटा को शो करने के लिए एक यहाँ पर एक, एक मतलब एक टेबल बना लेते हैं, एक सिंपल सा टेबल बना लेते हैं, दो रो का टेबल एक बना लेते हैं। तो सिंपली यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि सब्जेक्ट नेम लिखेंगे English, E E N G E N G L I S H English. इसके बाद है हिंदी, इसके बाद है मैथ्स, बाद साइंस, साइंस और यहाँ पर है एस एस यानी कि सोशल साइंस, सोशल साइंस है, और हिस्ट्री, हिस्ट्री और यहाँ पर है जीके, जीके। तो कुछ इस तरह से हम लोग यहाँ पर एक सिंपल टेबल बनाएंगे, एक जिसमें कि दो ही रो होगा, एक यहाँ पर एक यहाँ पर। और सिंपली यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे कि कोई एक, एक ड्रॉप डाउन लिस्ट क्रिएट कर लेंगे। यहाँ पर कुछ इस तरह से हम लोग यहाँ पर एक क्लिक करेंगे सेल में, और सेल में क्लिक करने के बाद जाएंगे हम लोग डाटा वैलिडेशन में। डाटा, डाटा टैब में क्लिक करने के बाद डाटा वैलिडेशन, जैसे डाटा वैलिडेशन में हम लोग क्लिक करते हैं तो फिर यहाँ पर, यहाँ पर कुछ इस तरह का ऑप्शन आ जाता है और यहाँ पर हम लोग एनी वैल्यू में क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद लिस्ट सेलेक्ट करेंगे। लिस्ट सेलेक्ट करने के बाद सोर्स यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, सोर्स वाला ऑप्शन जो है यहाँ पर हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद क्लिक करने के बाद जो भी नेम है वो नेम हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर कुछ इस तरह से यहाँ तक नेम है, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं और फिर यहाँ पर ओके में क्लिक कर देते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक ड्रॉप डाउन लिस्ट बन गया, एक ड्रॉप डाउन लिस्ट बन गया। और यहाँ से हम लोग जिसका भी नाम यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, जैसे हम लोग मुकेश का डाटा देखना है तो मुकेश का डाटा सिंपली यहाँ पर दिख जाएगा, यानी इंग्लिश में उसका कितना मार्क्स है, हिंदी में कितना है, मैथ्स में कितना है, साइंस में कितना है, सोशल साइंस में कितना है, हिस्ट्री में और जीके में। तो कुछ इस तरह से। और थोड़ा सा हम इसको इसको हम लोग फॉर्मेट कर लेते हैं, इसको डिजाइनिंग कर लेते हैं थोड़ा कुछ इस तरह से, इसको बोल्ड भी कर देंगे। और यहाँ पर अगर हम लोग कलर करना चाहें तो कलर भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से। और अगर इसमें हम लोग ऑल बॉर्डर करना चाहते हैं तो ऑल बॉर्डर भी कर देते हैं। तो कुछ इस तरह से है। अब हम लोग क्या क्या करेंगे कि HLOOKUP Formula का यूज करेंगे। यहाँ पर एक्सेल में कोई भी फार्मूला लिखने के लिए सबसे पहले हम लोग इक्वल टू देते हैं। इक्वल टू, बिना इक्वल टू का कोई भी फार्मूला काम ही नहीं करता है। तो सिंपली हम लोग क्या करेंगे कि इक्वल टू पर स्टार्टिंग में इक्वल टू देते हैं। इसके बाद H lookup, H, H lookup, lookup, H lookup bracket open, और फिर यहाँ पर देखिए एक लुकअप वैल्यू। लुकअप वैल्यू क्या होता है, यहाँ पर लुकअप, लुकअप वैल्यू जिसकी मदद से हम लोग क्या करेंगे कि डाटा को शो करेंगे, डाटा को दिखाएंगे, डाटा देखना चाहेंगे हम लोग। तो यहाँ पर ये लुकअप वैल्यू है, इसको हम लोग क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक कर दिए, इसके बाद कॉमा और यहाँ पर टेबल एरे। टेबल एरे कहने का मतलब है कि टेबल में जो भी डाटा है ना, सभी डाटा को हम लोग सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर पूरे टेबल को हम लोग सिलेक्ट कर लेते हैं और टेबल को सिलेक्ट करने के बाद फिर कॉमा और कॉमा देने के बाद यहाँ पर row index number. Row index number का मतलब क्या होता है कि आप कौन सा रो का डाटा देखना चाहते हैं। सिंपली हम लोग रो इंडेक्स में हम लोग सिंपली यहाँ पर टू, टू कर देंगे, यानी कि यहाँ पर वन टू, टू, यहाँ पर टू, टू कॉलम का हम लोग डाटा को यहाँ पर इस, इसका डाटा हम लोग देखना चाहते हैं या इसका देखना चाहते हैं, जिसका भी देखना चाहते हैं। तो रो इंडेक्स सिंपली आपको यहाँ पर टू, इधर से वन टू और फिर कॉमा यहाँ पर जीरो, इस तरह से ब्रैकेट क्लोज और फिर इंटर। जैसे हम यहाँ पर आ, ये फार्मूला सिंपली हम लोग टाइप कर लिए और टाइप करने के बाद जैसे इंटर प्रेस करते हैं तो यहाँ पर 98 शो कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि मुकेश का इंग्लिश में 98 मार्क्स है, मुकेश का इंग्लिश में 98 मार्क्स है। देखिए इंग्लिश में क्या है, 98 मार्क्स है। इसी तरह से आपको हिंदी, हिंदी के लिए भी सेम फार्मूला का यूज करना पड़ेगा, equal to H lookup, H lookup bracket open और फिर हम लोग यहाँ पर क्लिक करते हैं ये लुकअप वैल्यू में, फिर कॉमा और टेबल एरे, टेबल एरे पूरे टेबल को हम लोग सिलेक्ट करते हैं और सिलेक्ट करने के बाद फिर से कॉमा और कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पर कॉलम नंबर जो है जिस कॉलम से आप डाटा को देखना चाहते हैं, यानी कि हॉरिजेंटली डाटा को जिसको देखना चाहते हैं वहाँ उस, उसको हिंदी, ये क्या है, यानी कि रो टू, यानी कि यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ये रो इंडेक्स नंबर हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर थ्री, थ्री प्रेस करेंगे, फिर कॉमा जीरो और फिर ब्रैकेट क्लोज। तो कुछ इस तरह से देखिए कि मुकेश का हिंदी में, हिंदी में जो मार्क्स है कुछ इस तरह से है, यानी डाटा को हम लोग हॉरिजेंटली शो कर रहे हैं यहाँ पर HLOOKUP के मदद से इस कॉलम में, ठीक है। इस कॉलम का जो डाटा है इसको हम लोग शो कर रहे हैं, यानी कि हिंदी में मुकेश का नंबर कितना है, 52 है। इसी तरह से यहाँ पर भी हम लोग सेम, यानी कि सभी, सभी वैल्यू को देख, देखने के लिए, यानी सभी वैल्यू को अगर हम लोग शो करवाना चाहते हैं यहाँ पर हॉरिजेंटली, तो उसके लिए HLOOKUP Formula का यूज करना होगा। तो यहाँ पर फिर से हम लोग क्लिक करेंगे, फिर कॉमा और कॉमा लिखें, कॉमा देने के बाद, कॉमा देने के बाद फिर पूरे टेबल एरिया को हम लोग सेलेक्ट करते हैं और सेलेक्ट करने के बाद फिर से कॉमा, फिर यहाँ पर four comma zero bracket close, फिर इंटर। तो देखिए यहाँ पर मुकेश का मैथ में, मैथ्स में सिक्सटी थ्री, मैथ्स में, मैथ्स, मैथ्स में कितना है ये मुकेश, अच्छा मुकेश का मैथ्स में सिक्सटी थ्री, तो यहाँ पर क्या है कि ये एग्जैक्ट मैच, यहाँ पर कॉमा जीरो फॉर्मूला यहाँ पर मिस्टेक हो गया है, अब सही आएगा। तो कुछ इस तरह से आप सोचेंगे कि सर ये बार बार क्या, ये बार बार ये इसी तरह का फॉर्मूला टाइप करना पड़ेगा क्या? बिल्कुल नहीं। अगर फॉर्मूला अगर आप टाइप नहीं करना चाहते तो इस तरह से आप ड्रैग कर सकते हैं, लेकिन ड्रैग करने से प्रॉब्लम क्या है कि आपका जो रो इंडेक्स नंबर है वो सेम ही रहता है, वो चेंज नहीं होता है। तो उसको आप यहाँ पर एक बार ड्रैग कर लेंगे और रो इंडेक्स नंबर को चेंज कर दीजिए हर जगह। यहाँ पर डबल क्लिक कीजिए और यहाँ पर फोर की जगह पर आप फाइव कर दीजिए, इंटर, फोर की जगह पर फाइव कर दीजिए, फिर इंटर कीजिए। अगर ये काम कर जाता है तो ठीक है, नहीं करता तो फिर आपको इस तरह से टाइप करना पड़ेगा। तो सिंपली इसको हम डिलीट कर देते हैं, इसको हम डिलीट कर देते हैं और डिलीट करने के बाद आपको उसी तरह से करना पड़ेगा, यानी कि सभी, सभी का, यानी कि सभी, अ, सभी सब्जेक्ट का मार्क्स शो करने के लिए आपको उस तरह से फॉर्मूला का यूज करना पड़ेगा। अगर आप देखें यहाँ पर तो आप जिसका भी आप मार्क्स देखना चाहते हैं, जैसे हम लोग इंग्लिश, हिंदी और मैथ्स का ही मार्क्स अगर देखना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद जैसे हम मोना का देखना चाहते हैं, मोना का मार्क्स देखना चाहते हैं, तो जैसे हम मोना में क्लिक सेलेक्ट किए हैं तो देखिए मोना का जो मार्क्स है कुछ इस तरह से, इंग्लिश में 54 है, हिंदी में 53 और मैथ्स में 24। मोना का मार्क्स कहाँ है? मोना यहाँ पर है, देखिए हिंदी में है फिफ्टी फोर और मतलब इंग्लिश में है फिफ्टी फोर और हिंदी में फिफ्टी थ्री और मैथ्स में ट्वेंटी फोर। तो कुछ इस तरह से है और इस तरह से आप सभी सभी सब्जेक्ट के लिए आप डाटा यहाँ पर देख सकते हैं कुछ HLOOKUP Formula के मदद से। तो आप यहाँ पर भी आप टाइप करना चाहते हैं तो टाइप कर सकते हैं। कुछ इस तरह से आपका डाटा यहाँ पर कंप्लीट होता है। तो आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही आसानी से हम लोग किसी भी टेबल में, किसी भी टेबल में बड़ा से बड़ा टेबल हो या कोई छोटा टेबल हो, यानी कि पूरे डाटा को हम लोग हॉरिजेंटली अगर देखना चाहते हैं तो ये HLOOKUP Formula के मदद से हम लोग देख सकते हैं। तो HLOOKUP Formula बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है जो आप लोग इसका यूज कर सकते हैं और इस तरह से यूज कर सकते हैं। तो सिंपली आप फिर से यहाँ अगर हम लोग करना चाहेंगे तो ये इसमें लुकअप वैल्यू में क्लिक करते हैं, फिर टेबल एरे, टेबल एरे यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं और सेलेक्ट करने के बाद फिर से उसी तरह से कॉमा और ये टेबल इंडेक्स नंबर यहाँ पर शायद फाइव होगा और फिर कॉमा जीरो फिर क्लोज फिर इंटर। तो कुछ इस तरह से है, देखिए, है ना। साइंस, साइंस जो है यहाँ पर देख सकते हैं कुछ इस तरह से है, है ना। साइंस यानी कि one two one two three four, यानी one two three four five, ये फाइव, फाइव रो इंडेक्स में है, है ना। तो फाइव रो इंडेक्स में है तो कुछ इस तरह से है। हम लोग रो इंडेक्स नंबर इसका क्या देंगे, फाइव, तो कुछ ये फाइव नंबर में है। जहाँ से हम लोग टेबल का एरे सेलेक्ट किए वहाँ से अगर हम लोग रो को काउंट करें तो यहाँ से one two three four five, तो यहाँ से फाइव नंबर, तो इसलिए हम लोग रो इंडेक्स नंबर फाइव देते हैं। यहाँ पर अगर फिर से अगर करना चाहें तो कुछ इस तरह से यहाँ पर भी same lookup, lookup H lookup H lookup H lookup bracket open और फिर ये लुकअप वैल्यू यहाँ पर क्लिक करना होता है और फिर कॉमा और फिर ये टेबल एरे को सिलेक्ट कर लेते हैं और सिलेक्ट करने के बाद फिर से कॉमा और यहाँ पर देखेंगे कि ये एस एस यानी कि सोशल साइंस इसका जो होगा ये होगा सिक्स, इसका जो रो इंडेक्स नंबर होगा सिक्स होगा, फिर कॉमा जीरो और फिर ब्रैकेट क्लोज फिर इंटर। तो यहाँ पर भी हम लोग कर सकते हैं equal to H H lookup lookup bracket open और फिर हम लोग यहाँ पर फिर हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, लुकअप वैल्यू को सिलेक्ट करेंगे, फिर कॉमा, फिर टेबल एरे को सिलेक्ट कर लेंगे यानी पूरे टेबल को सिलेक्ट कर लेंगे, फिर कॉमा, फिर यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, हिस्ट्री, हिस्ट्री जो है कितने रो इंडेक्स इसका क्या होगा, रो इंडेक्स नंबर इसका होगा सेवन, यानी कि जो टेबल एरे है पूरे टेबल को हम लोग सेलेक्ट किए हैं उसमें से उसका जो रो है, रो का जो नंबर है वो कितना है, सेवन है, तो सेवन हम लोग यहाँ पर टाइप करते हैं और फिर ये जीरो यहाँ पर जीरो, फिर ये इंटर। फिर यहाँ पर अगर लास्ट वाला है जीके के लिए तो एच HLOOKUP bracket open और फिर हम लोग लुकअप वैल्यू को ले लेते हैं। यहाँ पर लुकअप वैल्यू जिससे हम लोग डाटा को देखना चाहते हैं, तो ये मेरा लुकअप वैल्यू है, यहाँ पर हम लोग सेलेक्ट कर लेते हैं। फिर कॉमा, कॉमा लेने के बाद फिर हम लोग पूरे टेबल को हम लोग सिलेक्ट करते हैं। जैसे टेबल को सिलेक्ट कर लिए तो फिर ये यहाँ पर कॉमा देते हैं और row index number, row index number कहने का मतलब क्या है कि पूरा टेबल एरिया को जो सिलेक्ट किए हैं जहाँ तक, जैसे यहाँ तक देखिए यहाँ से हम लोग सेलेक्ट किए हैं, ये, ये ग्रीन वाला जो लाइन आपको दिख रहा है तो ये मेरा टेबल है। पूरे टेबल में से इसका जो रो का इंडेक्स नंबर है यानी कि रो का नंबर जो है जीके का, तो कितना होगा, ये एट होगा, यानी one two three four five six seven eight है ना, तो एट होगा यहाँ पर। तो हम लोग यहाँ पर एट प्रेस करेंगे, सिंपली सिंपली हम लोग यहाँ पर एट प्रेस करेंगे, फिर कॉमा और फिर जीरो और ब्रैकेट क्लोज, फिर इंटर। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ जितना भी जितना भी डाटा था हॉरिजेंटली यहाँ पर टेबल का जो भी डाटा था वो यहाँ पर दिख रहा है, यानी कि सभी सब्जेक्ट का मार्क्स यहाँ पर दिख रहा है। अगर हम लोग चाहें तो ये जो भी स्टूडेंट का यहाँ पर नेम है उसको हम लोग सेलेक्ट करेंगे, उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पर सारा सब्जेक्ट का मार्क्स चेंज हो जाएगा। अगर जैसे हम लोग बबलू का देखना चाहते हैं कि बबलू का इंग्लिश में कितना मार्क्स आया था, हिंदी में कितना आया था, मैथ्स में कितना, साइंस में, सोशल साइंस में, हिस्ट्री में और जीके में, तो चलिए हम लोग सेलेक्ट करते हैं यहाँ पर बबलू। जैसे बबलू सेलेक्ट करते हैं तो देखिए यहाँ पर बबलू का मार्क्स कुछ इस तरह से है। तो यहाँ पर देखेंगे कि ये कॉलम में है बबलू का मार्क्स यहाँ पर, और ये रो में यानी कि हॉरिजेंटली डाटा को यहाँ पर शो कर दिया है। यहाँ पर वर्टिकल डाटा को हम लोग हॉरिजेंटली इस तरह से शो किए हैं। यहाँ पर हम लोग बबलू का देखेंगे, यहाँ पर है बबलू, तो बबलू का आप देख सकते हैं कि बबलू का जो यहाँ पर मार्क्स है कुछ इस तरह से है।